तो फाइनली हमने मंगा लिया है पोटा लाइट जो की फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी में काम आता है फोटोग्राफि में नहीं वीडियोग्राफि के लिए बैसिकली ये है और इसको हमने फिलिपकट से मंगाया है आभी मैं इसको अन्बॉक्स करके आपको दिखा रहा हूँ ये जो कूरियर ले करके आया है फिलिपकट वाले वो ही ओपन करके दिखा रहा है क्योंकि ये ओपन बॉक्स डिलिवरी था इसी वज़े से इसको ओपन करके दिखाया जा रहा है ताकि अगर कुछ टूटा फूटा रहा है तो वो रिटर्न ले जाए और हम इसको रिसीव नहीं करें तो आप देख सकते हैं इसको हमने इस तरह से ओपन किया है बॉक्स के अंदर अच्छे से पैक हो करके आया है और मुझे नहीं लगता है कि इसके अंदर ये इसका लाइट वगएरा कुछ टूटा होगा क्योंकि काफी से उन लोगोंने भेजा है ये देखिए इसमें भी स्पंज लगा हुआ है और इसका जो हेलोजन है वो सबसे नाजुक वही होता है तूटने का डर इसी का होता है बागी और कोछ जरूट नहीं है तूटने का तो अच्छा था ये देखिए आपको ओपन करके दिखा गया और अभी वो फिलिप काट वाले फोटो इसका क्लिक करेंगे अब ये दूसरा मैं दिखा रहा हूँ क्योंकि मैंने एक नहीं दो मंगाया है अब दोनों को देखते हैं कि इसके अंदर टूटा हुआ निकलता है या नहीं एक तो सही निकल गया है और दूसरा देखते हैं कि इसके अंदर हेलोजन जो है वो टूटा है या फिर सही है और काफी अच्छा क्वालिटी बगर है तो काफी अच्छा लग रहा है क्योंकि ये डिजी टेक का है और डिजी टेक भी एक ब्रांड बन चुका है और उसका प्रोड़क्ट लेने में हमें कोई दिक्कत नहीं है उसके अलावा अगर दूसरा कोई लोकल ब्रांड लेते हैं तो उसमें हो सकता है कि प्राब्लम रहे लेकिन फिलाल डिजी टेक का तो मुझे काफी अच्छा लग रहा है तो इसको भी ओपन करके देखते हैं कि इसका हिलोजन सही है या फिर तूट गया है या क्या है नहीं है इसको ओपन करके भी आपको दिखाते हैं तो ये फिलिप कट वाले जो भाईया है वही हमको ओपन करके दिखा रहे हैं क्योंकि उनका responsibility होता है open box delivery के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं यह सारा कुछ अच्छा है quality वगरा यह तूटा नहीं है अब इसको on करके हम देखेंगे तो अभी तो फिलाल ठीक है अब इसको हम connection करते हैं यहाँ पर आपको किस तरह से connection करना है वह मैं अभी आपको बताता हूँ पीछे में डिजिटेक का branding दिया गया है branding किया हूआ है और आगे में आपको इसको इस तरह से इसका जो यह जो इसको अंदर छतरी लगता है जो umbrella है उसको इसको धीला करके उसके बाद इसके अंदर लगा करके छतरी को open कर देंगे और वो अम्रेला जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते है उस तरह से सेट करेंगे एक जो है पावर केबल का कनेक्टर यहां पर दिया हुआ है यहां पे पावर को हम कनेक्ट करेंगे पावर केबल इसके अंदर काफी अच्छा लांग पांच मीटर का आसपास का दिया हुआ है और काफी मजबूत वाला है कोई दिक्कत नहीं क्योंकि एक हजार वाट का हेलोजन रहता है तो इसके लिए केबल जो है मजबूत चाहिए है लोजन की बात करो तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ और आपका एक नहीं दो लगेगा कभी भी लगेगा तो दोनों साइड से लगेगा तो 2000 वाट हो जाएगा तो इसको मैं अभी ओपन करके आपको इसके अंदर फीट करके दिखाता हूँ कि किस तरह से फिट होते हैं यह मैंने open कर लिया है इसका जो filament है काफी मजबूत लग रहा है और इस side में एक और इस side में दोनों side में जो pin दिया हुआ है इसके अंदर connect होगा यहाँ पर उस holder में जो है spring दिया हुआ है तो spring को दबा करके कि इसको हम इसको फिट करेंगे तो मैं भी आपको फिट करके दिखाता हूं कि किस तरह से तो यह मैंने फिट कर लिया है इसको इस तरह से दबाना पड़ता है और इस तरह से दबाना पड़ता है दोनों साइट को अच्छे से दबा करके उसके बाद फिट करना पड़ता है क्य यह उतना आप डाउन कर सकते हैं और मैं अभी इसको पावर दे करके connect करके आपको दिखाता हूँ कि इसकी रोशनी कैसी है और रोशनी तो आप जानते ही होंगे क्योंकि रोशनी इसका काफी अच्छा होता है बहुत ज्यादा होता है तो अभी मैं इसको plug-in कर चुका हूँ और यहाँ पर plug-in करने के बाद मैं switch on करके आपको दिखाता हूँ क्यों कभी भी आप plug-in करें तो heavy socket में दे, normal socket में नहीं दे तो देखिए काफी अच्छा रोशनी हो रहा है और बहुत ही ज्यादा रोशनी है इसको हम सामने से आपको नहीं दिखा सकते है तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए उस चैनल को सब्सक्राइब